इन दिनों तो भाई हम में से ज़्यादातर लोग घर बैठे हेवीली इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि मूवीज़ डाउनलोड करना हो गया या फिर गेम्स खेलना। इसलिए मैक्सिमम यूज़र्स को स्लो इंटरनेट प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, क्योंकि एक ही सर्वर के ऊपर अगर बहुत सारा लोड आ जाए तो भाई ये प्रॉब्लम तो हर किसी को फेस करना ही पड़ेगा। और रही बात जियो एंड एयरटेल यूज़र्स की, वो तो इंडिया में बहुत सारा है, इसलिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तो इन लोगों को हो रहा है जो लोग Jio and Airtel SIM use करते हैं। बट इसका एक हंड्रेड परसेंट वर्किंग सॉल्यूशन क्या है आप जानते हो? यूज़र्स को डिफरेंट सर्वर पे डिवाइड कर देना, इससे हर किसी को मैक्सिमम इंटरनेट स्पीड मिलेगा। तो आज मैं आपको एक best Jio and Airtel APN setting दिखाऊंगा जो कि डिफरेंट सर्वर पे रन करता है, और इस एपीएन को अप्लाई करने से आपको बेहतरीन डाउनलोडिंग एंड गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। तो अभी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक TechnoMind Ujjwal चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ जो डिफ़ॉल्ट एपीएन मेरे फ़ोन पर अभी लगा है उससे मुझे कितना डाउनलोडिंग एंड अपलोडिंग स्पीड मिलता है। अब न्यू एपीएन को क्रिएट करना पड़ेगा। क्रिएट करने के लिए सिंपली आप सेटिंग ऑप्शन में जाइए, उसके बाद SIM card and mobile network, उसके बाद आप जिस भी सिम पे इस एपीएन को सेट करना चाहते हो, जियो या फिर एयरटेल, उस सिम को आप ओपन कर लीजिए। ओपन करते ही आपको तीन नंबर पे एक्सेस पॉइंट नेम्स करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर आप टैप कीजिए। उस पर टैप करते ही आपको एक प्लस आइकॉन मिलेगा या फिर ऐड एड ऑन बटन्स भी रह सकता है, उस पर आप टैप कीजिए। उस पर टैप करते ही आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पे मैं आपको जो जो चीज़ दिखाऊंगा वो फिलअप करना होगा स्टेप बाय स्टेप, तभी आपका एपीएन जो है क्रिएट हो पाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो चीज़ फिलअप करना पड़ेगा वो है नेम। आप नेम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको लिखना होगा N E O N neon, N capital में होना चाहिए। उसके बाद स्पेस देकर कॉपीराइट साइन देना पड़ेगा। कॉपीराइट साइन के लिए आप सिंपली कीबोर्ड नंबर टैब पे जाइए, then आपको सिंबल टैब देखने को मिलेगा, उस पर आप क्लिक कीजिए तो आपको यहाँ पे कॉपीराइट साइन देखने को मिल जाएगा। उस पर आप क्लिक करके कॉपीराइट साइन इनपुट कर सकते हो। उसके बाद आपको 73 लिखना है, then आपको वापस से सिंबल टैब पे आके टीएम यानी ट्रेडमार्क सिंबल को यहाँ पे लगा देना है। मतलब कि यहाँ पर आपको लिखना होगा नियॉन स्पेस कॉपीराइट 73 ट्रेडमार्क। उसके बाद आता है एपीएन। एपीएन पे आपको यहाँ पे अपना सिम नेम डालकर उसके साथ गेमिंग ऐड कर देना है, सब कुछ स्मॉल लेटर में और एक साथ। उसके बाद आता है प्रॉक्सी, प्रॉक्सी को आप नॉट सेट रहने दीजिए। उसके बाद आता है पोर्ट, पोर्ट को भी आप नॉट सेट रहने दे। इसके बाद आता है यूज़र नेम, यूज़र नेम पे आपको यहाँ पे N E O N neon twenty twenty सब कुछ स्मॉल लेटर में और एक साथ लिख देना है। उसके बाद आता है पासवर्ड नॉट सेट। इसके बाद आता है सर्वर, सर्वर पर आपको यहाँ पे अगर आप जियो सिम यूज़ करते हो तो आपको देना पड़ेगा W W W dot Jio dot com, या फिर अगर आप एक एयरटेल यूज़र हो तो आपको यहाँ पे W W W dot Airtel dot in दे देना है। तो इससे आपका सर्वर जो है डिफरेंट हो जाएगा एंड उस पर्टिकुलर सर्वर से आप अच्छा खासा स्पीड जो है गेन कर सकते हो। उसके बाद आता है एम एम एस सी, उसे आप नॉट सेट रहने दीजिए। उसके बाद A M S proxy not set, उसके बाद A M S port not set. इसके बाद आता है M C C and M N C, ये आपका एरिया कोड है, इसे आप बिल्कुल भी छेड़खानी ना करें। यहाँ पे अगर आप कुछ भी चेंजेस करते हो तो भाई आपकी इंटरनेट स्पीड बढ़ने की जगह कम हो जाएगा। उसके बाद आता है ऑथेंटिकेशन टाइप, उस पर आप टैप कीजिए एंड यहाँ पे जो सेकंड वाला ऑप्शन आ रहा है पी ए पी करके, इसे आपको सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद आता है ए पी एन टाइप, और ए पी एन टाइप के अंदर आपको सिंपली डिफ़ॉल्ट सब कुछ स्मॉल लेटर में लिख देना है। इसके बाद आता है A P N protocol. A P N protocol काफ़ी सारे डिवाइसेस में I P V four या फिर सिक्स हो सकता है, इसे आपको चेंज करके I P V four slash I P V six करना पड़ेगा। उसके बाद आता है A P N roaming protocol, ये भी काफ़ी सारे डिवाइसेस में I P V four या फिर सिक्स हो सकता है, इसे भी आपको चेंज करना है और चेंज करके I P V four slash I P V six कर देना है। इसके बाद आता है one of the most important setting B R R. But B R R देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा, अगर आपके फ़ोन में बाई चांस ए पी एन काम नहीं करता है, इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कीजिए, उस वीडियो की लिंक आपको वहाँ पे मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आप किसी भी ए पी एन को अपनी मोबाइल के लिए फ्लेक्सिबल बना सकते हो, ताकि उस ए पी एन से आपको मैक्सिमम स्पीड जो है मिल सके। तो चलिए अब देखते हैं one of the most important setting B R R. B R R देखिए सबसे पहले अनस्पेसिफाइड रहता है, उसे आप अनटिक कीजिए और यहाँ पे जितने भी बी आर आर अवेलेबल है आपके फ़ोन में आपको हर एक बी आर आर पे टिक करके ओके दबा देना है, ताकि आपको किसी भी टाइम बेस्ट नेटवर्क से अपलोडिंग एंड डाउनलोडिंग स्पीड मिल सके। लेकिन ऐसे भी बहुत सारे डिवाइसेस है जिसके अंदर एक से ज़्यादा बी आर आर सपोर्ट नहीं करता है, तो उस केस में आपको सिर्फ और सिर्फ L T E B R R को सिलेक्ट कर देना है, क्योंकि वो हर एक फ़ोन में सपोर्ट करता है एंड आपको देखने को भी मिल जाएगा। उसके बाद आता है एम वी एन ओ टाइप, इसे आपको नॉट सेट, डिफ़ॉल्ट या फिर जो भी है आपके फ़ोन में उसी को रहने देना है। इसके बाद आप मोर ऑप्शन पे जाइए एंड इस ए पी एन को सेव कर दीजिए। सेव करते ही आपको यहाँ पे दो दो ए पी एन देखने को मिल जाएगा, एक तो हो गया डिफ़ॉल्ट वाला एंड सेकेंड जो है वो है नियॉन कॉपीराइट 73 टी एम। उस पर आप एक बार टैप कर दीजिए तो आपका ए पी एन जो है सेट हो जाएगा। अब मैं आपको फिर से uploading and downloading speed check करा के दिखाता हूँ इस ए पी एन से कुछ भी इम्प्रूवमेंट हुआ या फिर नहीं। स्पीड चेक तो हम लोग करेंगे ही, बट उसके बाद आपके लिए एक सरप्राइज़ भी है, वो भी देखते जाइएगा।
अब बात करते हैं सरप्राइज़ की। अब से आपको कुछ कुछ एपीएन टेक्स्ट फॉर्म के अंदर भी देखने को मिलेगा, जैसे कि ए वाला। इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, वहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा पिंकी करके। पिंकी के पास में जो लिंक दिया गया है उस लिंक से डायरेक्टली आप TechnoMind Ujjwal website visit करके इस एपीएन का जो टेक्स्ट फॉर्म है उसे देख के अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो अभी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना तो भाई बनता है, अभी जाकर शेयर कर दो। मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा इस एपीएन को यूज़ करने के बाद आपको मैक्सिमम कितना अपलोडिंग एंड डाउनलोडिंग स्पीड मिला है। और अगर आपने अभी तक TechnoMind Ujjwal चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।